Israel को गाजा में अपने सैनिकों की जान का भारी नुकसान उठाना पड़ा है। एक ही दिन में उसके 24 सैनिक जो हैं वो मारे गए हैं। Israel की सेना के प्रवक्ता के मुताबिक 21 सैनिक जो हैं उस वक्त मारे गए जब वो एक बिल्डिंग में विस्फोटक लगा रहे थे उस बिल्डिंग को उड़ाने के लिए, और उसी बीच जो Hamas के लड़ाके हैं उनकी तरफ से एक ग्रेनेड हमला किया गया एक टैंक पर, और उसके बाद ये जो बिल्डिंग है वो कोलैप्स कर गई और उसकी जद में आकर 21 सैनिकों की मौत हो गई। 3 और जो सैनिक हैं वो दक्षिणी गाजा के अलग अलग मोर्चों पर मारे गए। तो कुल मिलाकर 24 सैनिकों की जो मौत है एक दिन के भीतर होना ये बहुत बड़ा नुकसान है Israel के लिए। जब से Israel ने गाजा में जो अपना जमीनी ऑपरेशन शुरू किया है उसके बाद से लेकर अब तक 219 जो इजरायली सैनिक हैं वो मारे गए हैं, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में एक दिन में Israel के सैनिक जो हैं वो नहीं मारे गए थे। जो पीएम हैं Israel के बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने एक बयान जारी कर संवेदना व्यक्त की है जो मारे गए सैनिक हैं उनके परिजनों को अपनी जो एक संवेदना व्यक्त की है और साथ ही साथ कहा है कि उनकी जो शहादत है वो देश के लिए है। और इस मामले में एक इंक्वायरी भी बिठाई गई कि आखिरकार इतना बड़ा नुकसान कैसे हुआ और इससे सीख लेकर आगे बढ़ने की बात की गई है। Israel ये साफ कर चुका है कि जब तक वो अपने 3 मकसद को हासिल नहीं करेगा, जिसमें कि Hamas का पूरी तरह से खात्मा, इसके अलावा बंधकों की वापसी और फिर से गाजा जो है वो कभी Israel के लिए खतरा न बने, इस बात को सुनिश्चित किए बगैर उसका जो ग्राउंड ऑपरेशन है Israel गाजा में वो खत्म नहीं होगा। उत्तरी गाजा में उसने दावा किया कि Hamas के जो टेरर नेटवर्क है उसको वो ध्वस्त कर चुका है और पूरा फोकस जो है मध्य और दक्षिणी गाजा में है, जहां पर खान यूनिस जैसे शहर में खासतौर पे जो कई हॉस्पिटल हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि Israel की हमेशा से दलील रही है कि हॉस्पिटल जैसी जगहों का इस्तेमाल जो है वो Hamas अपने ऑपरेशन के लिए करता है, वहां पे पनाह लेने के लिए करता है मरीजों की आड़ में, और इसलिए इस तरह के हॉस्पिटल्स में जो ऑपरेशन किए जा रहे हैं उससे मरीजों को वहां काफी तकलीफ भी हो रही है। ये भी जानकारी आ रही है कि जो मृतकों की जो तादाद है वो 25,000 से ज्यादा पार कर चुकी है, जिसमें कि Israel का कहना है कि 8,000 से ज्यादा जो Hamas के लड़ाके हैं उसको उसने मारा है। लेकिन जिस तरह से सिविलियंस की जो मौत की तादाद बढ़ी है उसको लेकर दुनिया भर में चिंता जताई जाती रही है। लेकिन हर तरह के रिक्वेस्ट के बावजूद जो है वो Israel की तरफ से युद्ध रोकने की कोई सूरत हाल नजर नहीं आ रही और किसी तरह से जो पूर्ण युद्ध विराम की स्थिति है उसके लिए Israel तैयार नहीं है। हालांकि ये बात भी है कि Israel जो है वो कह रहा है कि वो गाजा में मानवीय मदद जाने दे रहा है, लेकिन बंधकों की वापसी नहीं हो पा रही है। इसके लिए Israel जो है वो अपने ऑपरेशन जो है और तेज चला रहा है। उसका कहना है कि वो मकसद की कामयाबी तक उसका जो सैन्य अभियान है वो चलता रहेगा।